हेलो गाइस इस सच्चिन चोवान वेल्कम बैक टूदी अने दाहू वीडियो गाइस मेरे पास एक कंसर्ण बहुत टाइम से आ रहा है जब से मैंने ब्रसल वान किया है उसके बाद से में से यह कोशिन पूचे जाते हैं कि सच्चिन भाई आप फेस्टिवल बता दीजिए कौ मैं बोलता हूं उनको कि आई अर्ण दिंग सो की भाई तो मैं पार्टिस्पेट करना चाहिए यू आर स्टिल नोट रेडी फॉर दी कॉंपटिशन तो वो मेरे से फिर आर्ग्यू करने लगता है कि भाई क्यों नहीं है हम रेडी या यह वह देखे गाईस आप टूबी होन लंच में क्या खाया है बेकफास में क्या किया है और डिनर में क्या किया है उस पर डिपैंड करता है महाँ पर की जजी का मैटर किया है मनलब जजी का किस तरीके का आप पर्सनल टेस्ट को लेकर वो उसके हिसाब से कॉंपटिशन जीते हैं दूसरी चीच इंडियन कोई भी इंडियन को बहुत जदा महंगी पड़ती है एक एक फटोग्राफ की एंट्री कम से कम 1500-2000 होती है कम से कम एक फटोग्राफ में लंडन में उसे भी जादा महंगी यूँकि वह पाउंड में आ जाता है ठीक है तो अगर आप मुझे फटोग्राफ भेज रहे हैं और मैं बोल रहा हूं कि आप कि यार आप अभी मत ट्राइब कीजिए उसके बाद आप मिर से आर्ग्यू कर रहे हैं तो आप तो बी ओनेस मैं यह थोड़ा हार्ड लगेगा हार्श लगेगा या तो आप मिर को ऐसा लगता ह है कि या तो आप मुझे भेजिये मत और आप अगर किसी आर्टिस्ट को भेज रहे हैं फोड़ोग्राफ रिव्यू करने के लिए तो उसकी सीलिस्टी कंसर्ण सुनिए कि वह क्या कह रहा है ठीक है क्योंकि वह आप वह एक्स्पीडेंस है तभी आप उसको भेज रहे हैं फ कामिया फैसा सिर्फ बरबाद होगा और कुछ नहीं कुछ नहीं होगा उससे पहले मैंने तीन-चार साल आराम से काम किया है मैने जो इमेज भी भीजी है फेस्टिवल्स में जो गाम मैंने बीजा वह पहले मैंने रिव्यू कराया और पाश्टाओकर से जो अच्छे लिस्ट है फ्रवर्व जो कई जगे पर वहन है वह इवन फाइनलिस्ट भी नहीं है कई जगे जो मेरी सीरीज वहन हो चुकी है वह फाइनलिस तक नहीं है तो आप कोई भी आई देन लगा सकती है आपकी इमेज किस तरीके से महां पे प्लैटफॉर्म पे जजी के टेस्ट के खरीजिए वह होगी या नहीं होगी ठीक है तो मेले हाप एक साल हुआ नहीं है आपको सबका होती है सब को सकते किसी ने वो चीज़ साल में क्याच कर ली हो सकता है आपने अभी तक ना करी हो चीजेए है कि अगर आपको फेस्टिवल में पार्डिस्पेट करना है ठीक है तो सबसे पहले बात ध्यान रखिए कि वह बहुत ज्यादा कोसली होते हैं और मैं प्रैफर करूंगा मैं आपको यह कहूंगा अगर आपके पास ट्रॉंग इमेज नहीं है तो उसमें मत भेजिए आप जिस की बीसिस पर बूला हुआ कि या वक्त नहीं करेगा और स्टिल आगर आपको पैसा वेस्ट करने सचाप शूट करने जाए ठीक है मैं यह भी नहीं बोलूँगा कि आप बोलो कि तुमने तो समय कर लिए फैस्टिवल में पार्डिस्पेट अब तो मैं यह भी मना नहीं करू ट्राइक करो अगर तुम्हें फिर भी नहीं मांते तो ट्राइक करो जब पैसा तुम्हारा वेस्ट होगा तो मैं खुद समझ में आ जाएगी चीज़े कि हां इर कितना पैसा इसमें लगता है जब तक आपकी स्ट्रॉंग इमेज नहीं है मैं आपको स्ट्रॉंग लीडिकर करूँ कि किसी भी festival में पाटिस्पट मत करो कोई फाइदा नहीं है। पैसा वेस्ट होगा मेरा भी बहुत पैसा लगए लेकिन गां यूग मेरे को चल सकती है फैस्ट वोह मैं तब ही भी बैजता हूं उतनी किसी भी इंटरनेशनल प्लाटफॉर्म पैसे नहीं मैं किसी भी मेच को उठा के भेज दिया है आप भी यह भी तो दिखे मैं चार साल के बाद मैंने फटोराफ भीजनी स्टार्ट करी है ऐसा नहीं कि मैं एक साल भी नहीं हुआ छे महीं नहीं हो और मुझे फेस्टिवल में पार्डि करें अगर कौन से फेस्टिवल में पार्डिसपेट करना है तो मैंने आई कार्ड में लिंक दे दूँगा यहां पर जाके अप सारी फेस्टिवल देख सकते हैं मैंने वीडियो बना रखिए बट स्टिल मैं आपको strongly बोलूँगा यह चीज कि अगर आप अपनी पहले फटो अगर आप उसमें के और प्यास लागाना पैसा लगाना थो इसलाग शट्टा बोलते हैं जाए जाए ब मेरा नियुगवा फिर्मे दूबर लगाओ पैस इत्सकंवाने का कोई कंसर्ण ने फैस्टिवल ठीक है तिंख 2009 नमेने वोन की अब रसल 2020 12-20 जो आउया हो रहा है किसमे जो वहन खर घर है highest किसमे जो बाहनु ह्पार्ट है जितना है इस भूल जाए जो इंगे फैमिली और मेरे को उनी के मैसेज़ीज भी आते हैं जो न्यूव फटाउक्फर्स है तो मैंने सुचा कि यह वीडियो बहुत ज़्याद ज़रूरी हैं के लिए तो सीरियसली कंसर ने अपना पैसा वेस्ट मत कीजिए पांच-छे साल आराम से काम कीजिए अगर आपको लगता काम आप शोगेश करें इंटरनेशनल प्लाफोर्म पे बट थिंग अबाउट इट की राइट नाव यूर एवल और नोट पार्टिसिपेट इन इस कांड ऑफ इस इंटरनेशनल स्टीट फोगफी फेस्टिवल्स वी बहुत मतलब मास्टर स्लोग एक तम वहां पे उनका ज इसलीशनल प्लाफोर्म प्ल करें इसट करें अबाउट इस वी थिंगत के बाउट इसलीशनल प्लाफोर्म पेंच करें आप छोगफी खियूर्